17 दिसंबर को काशी बनारस के बीच चलने वाली काशी Tamil Sangamam एक्सप्रेस का inauguration prime minister Narendra Modi द्वारा वाराणसी से वर्चुअली फ्लैग ऑफ करके कराया जा चुका है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि पिछले साल की तरह इस बार भी काशी तमिल संगमम का फेज टू चल रहा है और तमिलनाडु से लोग बनारस के सांस्कृतिक दर्शनों के लिए घूम फिर रहे हैं। कल शाम पीएम मोदी ने डेलीगेट से बात की और फोटो सेशन भी कराया। खैर, हमारा मुद्दा ये सब नहीं, अपना मुद्दा है काशी Tamil Sangamam खत्म होने के बाद भी कल शुरू की गई काशी Tamil Sangamam एक्सप्रेस स्थायी तौर पर चलती रहेगी या नहीं। मेरे साथ कई लोग बोलेंगे कि हाँ, ये train रेगुलर चलनी चाहिए, क्योंकि फिर चाहे वो जबलपुर हो, गोंदिया हो, बालाघाट ही क्यों ना हो, यहाँ से कन्याकुमारी के लिए कोई सीधी train नहीं है। तो ऐसे में रेलवे के पास बढ़िया प्लानिंग है, इसे रेगुलर train का दर्जा दिया जाए और वीक में कम से कम तीन तीन दिन दोनों तरफ से चलाया जाए, क्योंकि इस train का जितना फ़ायदा अभी रेलवे को मिलेगा उससे कहीं ज़्यादा बालाघाट सेक्शन में ज़्यादा ट्रेनें ना होने से फ्यूचर में मिलने लगेगा। क्योंकि अगर हम देखें तो दूसरी फेयर स्पेशल ट्रेनों की तरह रेलवे ने Tamil Sangamam एक्सप्रेस को स्पेशल train नहीं बल्कि एक रेगुलर train का नंबर अलॉट किया है। तो लगता है कि रेलवे बोर्ड भी इस train को लंबा चलाने के मोटिव से पटरी पर लाया है। train का टाइम टेबल, रूट, स्टॉपेज की बात की जाए तो one six three six seven Kanyakumari Banaras express week में एक एक दिन थर्सडे को कन्याकुमारी से चलेगी। ये train रात आठ पचपन पर कन्याकुमारी से चल के सुबह सात पैंतीस पर गोंदिया, आठ तैंतालीस बालाघाट, दस अठारह नैनपुर, दोपहर एक बजे जबलपुर, दो बीस पर कटनी, तीन अठारह पर मैहर, शाम चार पाँच पर सतना, पाँच तीस पर माणिकपुर, सात बजे प्रयागराज छुकी और ग्यारह पैंतीस पर बनारस पहुंचेगी। One six three six eight Banaras Kanyakumari express week में एक एक दिन संडे शाम चार बीस पर डिपार्चर करके शाम सात पच्चीस पर प्रयागराज छुकी, रात तीन तीस जबलपुर, सुबह पाँच बत्तीस नैनपुर, सात सात पर बालाघाट, सात पचपन गोंदिया और बल्लारशाह के रास्ते ट्यूसडे रात आठ पचपन पर कन्याकुमारी पहुंचेगी। train को 35 कॉमर्शियल स्टॉपेज मिले हैं जो दो हज़ार सात सौ अड़सठ किलोमीटर के डिस्टेंस को 50 घंटे से ज़्यादा चल के पूरा करेगी। train में 22 एल एच बी कोचों की कंपोजिशन रहेगी। इसकी बुकिंग I R C T C apps या फिर स्टेशन पी आर एस काउंटर से कराई जा सकती है।